तो हम बुध और चंद्रमा की युति के बारे में बात कर रहे हैं। बुध और चंद्रमा जब आपकी कुंडली में विभिन्न भावों में स्थित हों तो इस युति के किस प्रकार के परिणाम सामने आ सकते हैं। आपके चार्ट में अगर बुध और चंद्रमा बारहवें भाव में स्थित हों तो ये युति आपको क्या-क्या रिजल्ट दे सकती है, इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा कर रहे हैं। बुध और चंद्रमा जब भी बारहवें भाव में स्थित होंगे तो एक बहुत ही गहरी सोच, जहां पर आपका अंदर ही अंदर चिंतन चल रहा है, मन में कुछ जरूर आपका चलता रहता है, ऐसे आपका मन कभी भी स्थिर नहीं रहता और काफ़ी बार आप गलत निर्णय ले लेते हैं, ओवर थिंकिंग की प्रॉब्लम है, बार बार कुछ ना कुछ आप सोच रहे हैं लगातार, लेकिन एक फाइनल डिसीजन पे नहीं पहुंच रहे। अगर फाइनल डिसीजन पे पहुंच भी रहे तो वहां भी आपको काफ़ी कॉम्प्लेक्स स्थिति का सामना करना पड़ रहा है। आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं जहां पर आपको ये चुनने में कठिनाई हो रही है कि वास्तव में आपके लिए सही कौन है, आपके लिए परफेक्ट कौन है। तो जातक को मौखिक संचार या मौखिक अभिव्यक्ति में हालांकि ये काफ़ी अच्छा रहता है, जातक की रचनात्मकता को बढ़ाता है ज़्यादा से ज़्यादा, उसके इमेजिनेशन को ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ाने का ये युति काम करेगी। बारहवें भाव में बुध और चंद्रमा की युति है तो जातक कुछ ना कुछ नया एक्सप्लोर करने में, कुछ आध्यात्मिक चिंतन करेगा, वो कुछ ना कुछ नया खोजेगा और जातक में कुछ इस प्रकार की पावर, कुछ अलग प्रकार का इंट्यूशंस उसमें हो सकता है, जहां पर उसमें एक अलग प्रकार की हीलिंग की क्षमता भी हो सकती है। बुध और चंद्रमा अगर बारहवें भाव में है तो आपको रिश्तों और धन के लिए ये काफ़ी बेचैन करके रखेगा। बुध और चंद्रमा का बारहवें भाव में स्थित होना कहीं ना कहीं जातक के मन को काफ़ी बेचैनी उत्पन्न करवाएगा। आपके जीवन में थोड़ा सा भी अगर उतार चढ़ाव आता है, भले ही वो धन को लेकर हो, प्रॉपर्टी को लेकर हो या किसी भी अन्य कार्यों को लेकर उतार चढ़ाव हो, तो जातक का मन काफ़ी बेचैन हो जाएगा। वहां पर जातक को प्रॉपर ये नहीं सूझेगा कि उसको वास्तव में अब आगे क्या डिसीजन लेना चाहिए। इसी तरीके से चंद्रमा और बुध का कंजक्शन बारहवें भाव में है तो आपकी कुंडली में जो भी भाव इन दोनों ग्रहों से संबंधित हैं, यानी टोटल तीन भाव होंगे, उन भावों से रिलेटेड चीज़ों के लिए या उन चीज़ों को पाने के लिए, उन रिश्तों को बनाए रखने के लिए या उन रिश्तों के लिए बहुत कुछ आपको जीवन में करना पड़ सकता है। फिर यहाँ चंद्रमा है साथ में बुध के, तो चंद्रमा जब भी बुध के साथ स्थित होते हैं ऐसे में आपका जो इंटेलिजेंस है वो आपकी इमेजिनेशन के साथ मिलके काम करता है। आपकी कल्पना शक्ति का आप बहुत बेहतर उपयोग कर सकते हो। इस केस में कभी-कभी जातक आध्यात्मिक क्षेत्र में बहुत अच्छा काम करेगा, जातक अपने व्यवहार से काफ़ी उदार होगा, दूसरों को सहायता करेगा, दूसरों के लिए काफ़ी सहायक होगा वो, और दूसरों के जीवन को बेहतर बनाने में उसका योगदान बहुत ज़्यादा हो सकता है। अब जब बारहवें भाव में ये युति बनती है तो जातक कोई ऐसा काम कर सकता है रचनात्मक, जिसमें वो कुछ लिख रहा है, कोई हास्य कवि वो हो सकता है, या वो कोई बहुत बड़ा राइटर हो सकता है, या इंटरटेनमेंट के क्षेत्र में काम करता हुआ कोई भी बड़ा क्रिएटर हो सकता है।
बुध और चंद्रमा अगर बारहवें भाव में है तो जो पैसे का फ्लो है, धन का जो फ्लो आपके जीवन में हालाँकि बना रहेगा, लेकिन आपके पास पैसे को रोकने के लिए, पैसे को अपने पास रखने के लिए कोई ऐसी पर्याप्त धारणा या कोई ऐसा एक स्ट्रॉन्ग विचार नहीं होगा जिसमें आप पैसे की बचत कर सकें, जिसमें आप पैसे को सही प्रकार से खर्च कर सकें। तो ये भी एक बड़ी दिक्कत आपको यहाँ आ जाती है। जब भी बुध और चंद्रमा बारहवें भाव में स्थित हों तो कोई ना कोई प्रकार की आपको मानसिक रूप से चिंता बनी रहेगी। आप हर प्रकार के रिश्ते को बहुत ही सहेज के आगे बढ़ेंगे। इसके अलावा जातक को कुछ हद तक इंटरव्यू वगैरह देने में दिक्कतें हो सकती हैं, उसको पब्लिकली सामने आने में लोगों के काफ़ी बेचैनी हो सकती है, या वो थोड़ा साई नेचर का हो सकता है। साथ ही बुध और चंद्रमा जब बारहवें भाव में स्थित हो तो एक और समस्या आपको आती है। आप हमेशा कोई भी जब डिसीजन लेंगे तो फाइनल डिसीजन तक जब तक आप पहुंचेंगे तब तक आपको हालाँकि उतनी समस्या नहीं आएगी, लेकिन फाइनल डिसीजन तक पहुँचते पहुँचते जातक इस स्थिति में चला जाता है कि उसके पास फिर भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं सामने और उसमें से वो कौन सा चुने अब उसको समझ नहीं आता। तो यहाँ एक फाइनल रिजल्ट कभी-कभी आप नहीं प्राप्त कर पाते, भले ही तो आप कोई डिसीजन ले रहे हैं या भले ही आप कोई भी अन्य कार्य कर रहे हैं। इस प्रकार के जातक हाईली क्रिएटिव होते हैं और इन जातकों को कोई भी क्रिएटिव फील्ड को ही चुनना चाहिए। इसके अलावा इन जातकों के विचार बहुत अद्भुत हो सकते हैं, इनमें कला थोड़ी यूनिक टाइप की हो सकती है। साथ ही कभी-कभी ऐसा होगा जब इनकी स्किल पब्लिकली सामने नहीं आएगी। ऐसे जातक अक्सर देर रात तक काम करने वाले हो सकते हैं। चिंतन और मनन में ये लोग काफ़ी अच्छे हो सकते हैं, मनोवैज्ञानिक रूप से ये काफ़ी मजबूत हो सकते हैं। इनके अनुभव लाइफ को लेकर बहुत ही अलग प्रकार के हो सकते हैं। बुध और चंद्रमा जब भी साथ हैं तो जातक के पास बहुत सारे आइडियाज होंगे किसी भी विषय को लेके, क्योंकि जस्ट यहाँ जातक का इंटेलिजेंस उसके बहुत बेहतर तरीके से काम आ सकता है। जब भी चंद्रमा साथ हैं तो जातक अपनी कल्पना शक्ति को बहुत मजबूत बना सकता है। बुध को वो और ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकता है, बुध से रिलेटेड चीज़ों को और ज़्यादा वो ग्रहण कर सकता है यहाँ पर अपने मन के द्वारा और अपनी भावनाओं के द्वारा। तो यहाँ पर एक लेकिन आपको बैलेंस रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत बन जाती है, बैलेंस रखने की आवश्यकता है। अगर आप इम्बैलेंस हो जाते हो तो यहाँ काफ़ी दिक्कतें आ सकती हैं। तो जातक का बिहेव भले ही अच्छा हो, जातक की लाइफ में सब कुछ अच्छा हो, लेकिन वो कोई ना कोई ऐसी परेशानी से हमेशा घिरा रहेगा जहाँ पर उसको बहुत बेचैनी उत्पन्न हो रही है। फिर ऐसे जातक कभी भी स्टेबल माइंडसेट वाले नहीं होते। ये या तो बहुत ज़्यादा चिंता करेंगे किसी काम की, किसी रिश्ते की, या इनका मन बार-बार भटकता रहेगा इधर-उधर। तो आपको अपने आप को मानसिक रूप से स्टेबल रखना इस युति की वजह से काफ़ी ज़्यादा दिक्कत में आ जाएगा। यहाँ पे जातक अपने आप को लेके भी कभी-कभी बहुत डाउट करने लगता है, अपने कुछ विचारों या अपने कुछ निर्णयों पर भी ऐसा जातक कुछ डाउट कर सकता है। बुध और चंद्रमा जब बारहवें भाव में स्थित हों तो जातक विदेश में काफ़ी बार यात्रा कर सकता है, जातक को अपनी मातृभूमि से दूर जाना पड़ता है, वो विदेश में जाकर कोई प्रॉपर्टी वगैरह खरीदे तो उसको काफ़ी लाभ मिलता है। ऐसा जातक अपने स्टडी पर्पज़ के लिए या अपने इनकम वगैरह के सोर्सेज को ढूँढने के लिए विदेश जा सकता है। ऐसे जातकों में चंचलता बहुत ज़्यादा होगी, मन उनका स्थिर नहीं रहेगा, मन में बेचैनी होगी, किसी ना किसी प्रकार से उनकी मानसिक स्थिति थोड़ी डिस्टर्ब रह ही सकती है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, जब भी आपका बुध और चंद्रमा बारहवें भाव में स्थित हों तो चंद्रमा यहाँ अच्छी स्थिति में अगर हो तो इस कंजक्शन के आपको ज़्यादा अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। फिर भी आप अपनी वाक शक्ति को बहुत इंप्रूव करें तो बहुत अच्छा रहता है। जातक किसी भी प्रकार के कंपटीशन को फाइट करने में अच्छा रहता है। जातक को कोई भी लाइफ में समस्या आ रही है उसके समाधान के लिए अगर जातक प्रयास करे तो निश्चित ही उसको सफलता मिलती है। लेकिन वास्तव में किसी एक फाइनल डिसीजन पे पहुंचना या किसी एक फाइनल एक टारगेट को अचीव करना काफ़ी मुश्किल होता है इन जातकों के लिए। इसके अलावा मन में जो विचार आते हैं आपके, काफ़ी ज़्यादा विचारों का तूफान सा आ जाता है। तो यहाँ पे यह भी ज़रूरत है आपको कि आप अपने आप को मानसिक रूप से स्टेबल रखें। अब आप ये देखिए कि बुध और चंद्रमा का संबंध आपकी कुंडली में कौन-कौन से भावों से है। जिन भावों से इनका संबंध है उन भावों से रिलेटेड आपको खर्चे बहुत ज़्यादा करने पड़ेंगे। उन भावों को लेकर आप में भावनात्मक उतार चढ़ाव काफ़ी ज़्यादा रहेंगे। उन भावों से जुड़े हुए रिश्तों के लिए आप जीवन में काफ़ी कुछ करेंगे, आप उनको काफ़ी सपोर्ट करेंगे इमोशनली और फाइनेंशियली और भी किसी भी प्रकार से आप सपोर्ट कर सकते हो, बट उन रिश्तों से, उन भावों के कार्यों से आपको ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए। तो ऐसा जातक अपनी डेली लाइफ में काफ़ी अच्छा होगा, अपनी डेली लाइफ में काफ़ी मजबूती से वो कार्य करने वाला होगा और लगभग ऐसे जातक ज़्यादातर रात्रि तक, देर रात्रि तक जागने वाले हो सकते हैं। ये चिंतन और मनन बहुत ज़्यादा करने वाले हो सकते हैं। दार्शनिक टाइप की सोच रखने वाले या मनोचिकित्सक या मनोवैज्ञानिक ये लोग हो सकते हैं। इसके अलावा हर विषय में, किसी भी प्रकार के विषय में ऐसे जातक बहुत ही डीप तक घुस सकते हैं। एक बहुत ही डीप थिंकिंग इनके मन में हमेशा बनी रहती है। तो ये कुछ परिणाम है जो आ सकते हैं जब भी आपकी कुंडली में बुध और चंद्रमा की युति आपके चार्ट में बारहवें भाव में बनेगी।